कैसे हो विद्यार्थी मित्रों? मैं kinjal patel फ्रॉम Ashwamegh Vidyalaya. विद्यार्थी मित्रों, गए वीडियो में हमने कक्षा चार के हिंदी विषय में टर्म एग्जाम का रिवीजन किया था, जिसके अंदर हमने सेक्शन डी किया था। आज हम section E करेंगे, जिसके अंदर पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। आपको प्रश्न दिए जाएंगे, उसको आपको एक शब्द के अंदर आपको उसका उत्तर लिखना है, ठीक है, तो वो हम करेंगे। पहला प्रश्न है, पिता के छोटे भाई को क्या कहते? पिता के छोटे भाई को क्या कहा जाता है? चाचा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? चाचा। ठीक है, तो इस प्रकार आपको लिखना है। दूसरा है, पिता की बहन को क्या कहते हैं? पिता की बहन को क्या कहा जाता है? तो पिता की बहन को बुआ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बुआ। आगे है तीसरा, मामा की पत्नी को क्या कहते हैं? मामा की पत्नी को क्या कहा जाता है? मामा की पत्नी को मामी कहते हैं। क्या कहते हैं? मामी। ठीक है। चौथा है, पिता की माता को क्या कहते हैं? पिता की माता को क्या कहा जाता है? पिता की माता को दादी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दादी। पांचवा है, माता को, माता के पिता को क्या कहते? मम्मी के पिता को क्या कहा जाता है? नाना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? नाना। ठीक है, तो इस प्रकार आपको ये प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। ठीक है, अब हम आगे का प्रश्न करेंगे। आगे का प्रश्न है, निम्नलिखित गुजराती वाक्यों का हिंदी में अनुवाद कीजिए। उसमें पहला है, હું ચોથા ધોરણમાં ભણું છું। तो इसका हिंदी में क्या होगा अनुवाद? तो हम उसका अनुवाद करेंगे, मैं चौथी कक्षा में पढ़ता या पढ़ती हूँ। बराबर है, मैं चौथी कक्षा में पढ़ता या पढ़ती हूँ। ठीक है, तो इस प्रकार आपको करना है। दूसरा है, મારી મમ્મી ઘરકામ કરે છે। तो इसका हिंदी में अनुवाद किस प्रकार होगा? मेरी माता घर काम करती है। ठीक है।
મારી એટલે मेरी मम्मी यानी माता घर काम घर काम कर करे तो उसका क्या आएगा? करती। और छे का क्या होता है? है। ठीक है। तीसरा है, મારા પિતા ખેડૂત છે। बराबर। तो उसका हिंदी में अनुवाद कैसे होगा? मेरे पिता किसान है। મારા का मेरे, पिता पिता, खेडूत का क्या होगा? किसान। और छे का है। ठीक है। आगे है चौथा, મારી શાળાનું નામ Ashwamegh વિદ્યાલય છે। तो उसका हिंदी में अनुवाद होगा, मेरी मारा मेरी पाठशाला का नाम Ashwamegh विद्यालय है। ठीक है। મારીનું मारी का क्या होगा? मेरी। શાળાનું यानी कि शाला, पाठशाला, बराबर। शाળા का क्या होगा? पाठशाला। नु का क्या होगा? का। नाम तो नाम, Ashwamegh Ashwamegh, विद्यालय विद्यालय, छे का क्या होगा? है। ठीक है, तो इस प्रकार होता है। पांचवा है, મારા શહેરનું નામ અમદાવાદ છે। तो મારા का क्या होगा? मेरे। शहर, शहर का क्या होगा? शहर, बराबर। नु, नु का क्या होगा? का। नाम, नाम अहमदाबाद, तो उसका क्या होगा? अहमदाबाद। छे का क्या होगा? है। मेरे शहर का नाम अहमदाबाद है। ठीक ठीक है। तो इस प्रकार आपको गुजराती वाक्यों का हिंदी में अनुवाद करना है। ठीक है, अब हम आगे का प्रश्न करेंगे। आगे का प्रश्न है, नीचे दिए गए अंकों को जोड़कर चित्र बनाइए और उसमें रंग भरिए। आपको अंक दिए जाएंगे तो आपको उस अंकों को जोड़ते जाना है, बराबर है। और जोड़कर आपको एक चित्र बनाना है और फिर आपको आ, उसमें रंग भरना है। ठीक है, ये हमने पाठ्यपुस्तक के अंदर भी, चैप्टर थ्री के अंदर पाठ्यपुस्तक के अंदर भी किया था और वर्कबुक यानी कि स्वाध्याय पोथी के अंदर भी हमने ये प्रश्न किया ही था, बराबर है। हमने बिंदुओं को जोड़कर, सॉरी अंकों को जोड़कर हमने चित्र तैयार किए थे, बराबर है। तो उसी प्रकार आपको भी अंक दिए जाएंगे, अंकों को आपको जोड़कर उसे उसमें क्या करना है, रंग भरना है। ठीक है, तो इस प्रकार आपको ये प्रश्न करना है। तो यहाँ पर हमारा section E जो है वो खत्म होता है और हमारा हिंदी विषय का रिवीजन भी यहाँ पर खत्म होता है। तो आपको ये रिवीजन वीडियो देखकर परीक्षा की, एग्जाम की तैयारी करनी है। Thank you.